मैं Vishal Sathye Health Channel में आपका फिर से स्वागत करता हूँ। हम सभी ने कभी ना कभी ये बात ज़रूर अनुभव की है कि जो भी वनस्पतियाँ प्राप्त होने में चुनौतियाँ खड़ी करती है, वो सभी के सभी हमेशा ही बहुत ही चमत्कारी होती है। फिर चाहे हम कांटों वाली वनस्पतियों की बात करें, जैसे कि सत्यनाशी, लताकरंज, ऊट कटारा आदि, या फिर खुजली वाली वनस्पतियाँ, कौच आदि, या फिर विदारीकंद जैसी वनस्पतियाँ जो कि पत्थर में कई कई फीट अंदर दबी हुई हो और पहुँच से बाहर हो। आज हम इस एपिसोड में एक ऐसे ही वनस्पति के बारे में बात कर रहे हैं जो कि भयंकर कांटों से भरी हुई है, लेकिन जाहिर है उसके औषधीय गुण बहुत ही बहुत ही चमत्कारी हैं। तो आइए शुरू करते हैं। ये इस तरह से बहुतायत में लगी हुई वनस्पति देख कर के आपको ऐसे लग रहा होगा कि मैं किसी आयुर्वेदिक खेत में बैठा हुआ हूँ, लेकिन <laughs> ऐसा नहीं है। ये जो आप देख रहे हैं ये छोटी कंटकारी का पौधा है। ये एक खरपतवार है जो कि वैसे तो आजकल काफ़ी दुर्लभ है, लेकिन जहाँ पे ये हो जाता है वहाँ पे काफ़ी बार ये बहुत ही इस तरह से बहुतायत में भी हो जाता है। तो ये एक बहुत ही सुखद नज़ारा मैं आपको दिखा रहा हूँ जहाँ पे एक आयुर्वेदिक वनस्पति बहुत ही अच्छी तरह से फल फूल रही है। इस तरह के नज़ारे आजकल बहुत ही दुर्लभ हो गए हैं। खैर, ये छोटी कटेरी का पौधा है, इसे भटकटैया भी कहा जाता है। गुजराती में इसे Bhuiringani भी कहा जाता है। Ayurveda की दृष्टि से ये एक बहुत ही बहुत ही इम्पोर्टेंट वनस्पति है। ये DASHMOOL का एक घटक है। DASHMOOL में पांच बड़े वृक्ष होते हैं और पांच छोटे पौधे होते हैं। ये उन पांच छोटे पौधों में से एक पौधा है। DASHMOOL के बड़े वृक्षों में बेल और Gambhari पे ऑलरेडी हम लोगों ने वीडियो किया हुआ है, उसका लिंक मैं आपको यहाँ पे ऊपर आई बटन में दे रहा हूँ। इसके अलावा पाटला, अग्निमंथा और शायोनाक पे हम लोग नियर फ्यूचर में वीडियो ज़रूर करेंगे। DASHMOOL में पांच छोटे पौधे भी होते हैं, जिसमें से Shalparni और Gokhru पे ऑलरेडी हम लोगों ने वीडियो किया हुआ है, उसका भी लिंक मैं यहाँ पे ऊपर आपको आई बटन में दे रहा हूँ, आप देख सकते हैं वहाँ जाके इनके वीडियोस। बाकी दो वनस्पतियाँ कृष्णपर्णी और बड़ी कटेरी रह जाती हैं, उन पे भी हम लोग नियर फ्यूचर में वीडियो ज़रूर करेंगे। अब इसके फ़ायदे देख लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपने Health Channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अडुलसा के तरह ही छोटी कंटकारी भी श्वास रोगों के लिए खास जानी जाती है। अगर खांसी है, कफ है, दमा है, इन सभी रोगों में पाँच ग्राम कंटकारी के पंचांग को दो ग्लास पानी में पका करके आधा ग्लास पानी बच जाए तब छान करके पीना चाहिए खाली पेट, दिन में दो बार या दिन में तीन बार। इससे ये सारे रोग शत प्रतिशत दूर होते हैं। लेकिन अडुलसा की तरह ही छोटी कटेरी एक बहुत ही वर्सेटाइल वनस्पति है।
श्वास रोगों के अलावा भी इसके अनगिनत फायदे हैं। छोटी कटेरी का पौधा सभी प्रकार के शिरो रोगों में बहुत ही बहुत ही लाभकारी है। चाहे तनाव हो, नींद नहीं आती हो, माइग्रेन का प्रॉब्लम हो, या फिर हिस्टीरिया हो जिसे उन्माद कहते हैं, या मिर्गी की समस्या हो, ये सभी प्रकार के शिरो रोगों में बहुत ही अच्छा काम करता है। ऐसे में इसके पंचांग का काढ़ा बना करके पीने से ये सारी समस्याएं दूर होती हैं। साथ में मरीज को रेगुलरली प्राणायाम ज़रूर करवाइए। और आगे बढ़ते हैं, छोटी कटेरी हर तरह के दंत रोगों में बहुत ही लाभकारी है। स्पेशली ये दांत के कीड़ों के लिए बहुत ही रामबाण है। ऐसे में इसके पंचांग को कूट लीजिए, इससे रस निकलेगा। इस रस में रुई को भिगोइए और उस रुई को जहाँ पे कीड़ा लगा है वहाँ पे रखने से दांत का कीड़ा तुरंत मर जाता है और दांत का दर्द भी खत्म हो जाता है। ये प्रयोग करते समय आप साथ में थोड़ा सा पीपल का दूध भी इसमें मिला सकते हैं, इससे ये नुस्खा और भी ज़्यादा प्रभावशाली हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, जैसे कि मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि ये Dashmool का घटक है, तो Dashmool महिलाओं के गर्भाशय के शुद्धिकरण के लिए बहुत ही रामबाण है। इसके अलावा ये मासिक की अनियमितता दूर करने में बहुत ही कारगर है। लेकिन यहाँ पर मैं एक काफ़ी टेक्निकल बात आपको बता रहा हूँ। अगर महिलाओं को ओवर ब्लीडिंग की समस्या है, ऐसे में Dashmool नहीं देना चाहिए, ऐसे में कंटकारी भी नहीं देनी चाहिए, ऐसे में कोई ठंडी वनस्पति देनी चाहिए, जैसे कि अपराजिता हो या फिर नागदौन हो या अड़ूसा हो। अदरवाइज ऐसे में ये ब्लीडिंग को और बढ़ा सकता है। इसके अलावा महिलाओं में मासिक को लेकर के या गर्भाशय को लेकर के कोई भी विकार हो तो इसके काढ़े के सेवन से ये समस्याएं शत प्रतिशत दूर होती हैं। इसमें स्पेशली सफ़ेद फूल वाली छोटी कटेरी जो होती है, जिसे लक्ष्मणा कहते हैं, वो और भी बहुत ही कारगर होती है, अचूक होती है। इतना तक कि अगर किसी महिला को बांझपन की समस्या है तो इसे भी ये लक्ष्मणा ठीक कर देता है। और आगे बढ़ते हैं, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, छोटी कंटकारी Dashmool का घटक है। Dashmool हर तरह के वात रोगों में बहुत ही कारगर है। तो ये याद रखने के लिए बड़ा आसान है कि छोटी कंटकारी भी वात रोगों में बहुत ही अच्छा काम करती है। चाहे किसी को जोड़ों में दर्द है या फिर अर्थराइटिस है या फिर पेट में अफारा है या फिर महिलाओं में प्रेगनेंसी के बाद जो इन्फेक्शन या फिर वात रोग होने का डर होता है, छोटी कंटकारी के काढ़े का सेवन करने से ये सारी समस्याएं शत प्रतिशत दूर होती है। छोटी कंटकारी जैसी वनस्पतियाँ महाबूटियाँ हैं। एक एपिसोड में इनके सारे फायदे बताना मुमकिन नहीं है। इसके और भी कई अनगिनत फायदे हैं जो किसी और एपिसोड में मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने Health Channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और Vishal Sathye को अभी के लिए दीजिए इजाज़त। अगले एपिसोड में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग विषय के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। बाय।